हलो फ्रेंज वेलकम बैग टू सीजी जॉब एजुकेशन दोस्तों सिक्षक भरतिस जुड़ी बड़ी अपडेट हम इस पेपर कटिंग के माध्यम से बताने वाले हैं अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे तो कि राजपत्र में प्रकासन होते ही सुरू होगी शिक्षक भरती प्रक्रिया रथात राजपत्र में प्रकासन की जो प्रक्रिया है वो चल रही है तो ठीक जैसे ही राजपत्र में प्रकासित हो जाती है तो आपका शिक्षक भरती का जो नोटिफिकेशन है जारी कर दिय जाएगा देखिए प्रदेश में शिक्षकों के 12,489 पदों पर हो नहीं है भरती इसमें राजपत्र के प्रकासन का इंतजार शिक्षा विभाग कर रहा है अधि सूचना जारी होते ही विभाग द्वारा भरती की जो प्रक्रिया है शुरू कर देगी इसकी परिक्षा है दोस प्रक्रिया है शिक्षक भरती के लिए इसकुल शिक्षव भाग जो है अपने इस्तर पर पूरी तयारी कर लिया है दोस्तों ठीक है शिर्फ बचा है तो आपका राजपत्र में प्रकासित होना तो जैसे ही राजपत्र में प्रकासित होगा वैसे ही शिक्षक भरती की जो प जानकारियां उबलब्ध है केवल शिक्षविभाग राजपत्र का इंतजार कर रहे हैं जैसे ही राजपत्र प्रकाशित होता है शिक्षकों की जो भरती है शुरू करती जाएगी नोटिफिकेशन जारी करती जाएगी उसके बाद दस्तों आपका स्रीजी व्यापम द्वारा एक्जाम लिया जाएगा उसके मेरी डिष्ट के धार पर फिर भरती प्रक्रिया शुरू होगी दखिए इस पर आपका 36 प्रशिक्षिट D8B8 संगहठन के जो प्रमुख आपका सचीव है सुसान धाराई सर जीदों है उन्होंने फेस्बुक पेज के माध्यम से एक पोस्ट किया है जिसमें कहा है कि साथियो नमस्कार सबको ग्यात है कि 14,580 पदों की भरती के बाद लगभग 12,000 पदों पर नई भरती आ रही है हमारा संग पुल रूप से प्रयास कर रहा है कि इस भरती में किसी भी प्रकार का ब्योधान उत्पन ना हो ठीक है अर्थात वर्तमान म इसमें बहुत सारी समस्याएं हो सकती है चाहे वह आरक्षान की मुद्दे को लेकर हो या नियमों में फेर बदल को लेकर तो इसी स्थिती को देखते हुए जो संग चाहता है दोस्तों कि भरती में किसी भी प्रकार का ब्योधान उत्पर ना हो इसके लिए डिपी आई में पिछले सुक्रवार हमारी अधिकारियों से मुलाकात हुई जिसमें हमने आगरा किया किसी प्रकार का संसर की स्थिती आ किसको इनियम कानून में नहीं हो जैसे भरती में था ताकि कोई कोट ना जाए और अर्थात नियम में कभी ऐसी स्थिती ना आए कि नियम सब को समझ मे कोट चला जाता है किसी नियम के अनदेख्xi हो जाती है ऐसा सिच्पिशन इन्हों नखने की अधिकारियों से बादचीत किया और क्लियर कर दिया है कि सभी चीजे क्लियर हो ताकि किसी भी को किसी भी कैंडिडेट को उस पर कोई समस्य ना हो और भरती जल्द से जल्द पूरा हो सके तो ये बाते विभाग के अधिकारियों से संग के माध्यम से कहा गया है और उन्होंने लास्ट में लिखा है दोस्तों कि तयारी में लग जाईए अर है जारी कर दिया जाएगा इसके पूरुँ आपका सी जी टेट का रिजल्ट भी जारी होना है दोस्तों तो डिट को रिजल्ट ढूबे जया उस्टस गयराने की जो आते क्लिभावन अपको जाएगा है विभाग के द्वारा व्यापम के द्वारा तो जैसे ही कोई अपडेट हमें प्राप्त होगी हम इस चैनल के माध्यम से आपको देंगे इस वीडियो में इतना ही अगले वीडियो में फिर मिलेंगे एक नई अपडेट के साथ जहीं